जय माता दी। आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे मीन राशि के बारे में। 12 फरवरी से लेकर 16 फरवरी तक का समय आपके लिए कैसा रहने वाला है। दोस्तों, हमारा राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। यह समय फाल्गुन मास के कृष्ण पक्ष का समय है और मीन राशि वालों के लिए बेहद खास और शानदार है। चलिए शुरुआत करते हैं 12 तारीख बुधवार से। 12 तारीख बुधवार को चतुर्थी तिथि रहेगी। दिन में उत्तर फाल्गुनी नक्षत्र होगा, सायंकाल में हस्त नक्षत्र रहेगा। इस दिन चंद्रमा कन्या राशि से गोचर करेंगे। दिन में सूर्य का नक्षत्र और शाम को चंद्रमा का नक्षत्र रहने वाला है। मीन राशि वालों, बहुत बड़ी मात्रा में धन लाभ और कामयाबी आपको इस दिन मिलने वाली है। इस दिन पुराने उधार की वापसी होगी। रुका फंसा धन आप तक पहुंचेगा। फंसे हुए धन को निकलवाने में आप कामयाब रहेंगे। यह समय आपके कर्ज को खत्म करेगा। विदेशी कामों से सफलता का योग है। बुधवार के दिन बड़ी मात्रा में धन लाभ जन्म स्थान से दूर स्थल से हो सकता है। जन्म स्थान से दूर रहने वालों को बड़ा फायदा मिलते हुए नजर आएगा। इंपोर्ट, एक्सपोर्ट, ट्रैवलिंग, मार्केटिंग के काम से जुड़े लोगों को लाभ मिलेगा। व्यापार में धन लाभ होगा, मुनाफे के सौदे होंगे, डेली इनकम बढ़ते हुए दिखाई देगी। इसके अतिरिक्त बुधवार के दिन मुकदमेबाजी में, लड़ाई झगड़े में, बहस आदि में आपकी जीत होगी। इसके अतिरिक्त आपके पार्टनर की तरक्की इस दिन हो सकती है। वैवाहिक जीवन इस दिन खुशहाल रहेगा। घर परिवार में सुख शांति बनी रहेगी। जॉब में प्रमोशन मिल सकती है। विद्यार्थी शिक्षा के क्षेत्र में आगे बढ़ेंगे। लव लाइफ भी बहुत खास रहेगी। बात करें तेरह तारीख गुरुवार की, इस दिन पंचमी तिथि रहेगी। सुबह हस्त नक्षत्र, उसके बाद पूरा दिन चित्रा नक्षत्र रहेगा। चंद्रमा कन्या राशि से गोचर करेंगे। पूरे दिन मंगल का नक्षत्र इस दिन रहने वाला है। आपको अपनी किस्मत का पूरा साथ इस दिन मिलने वाला है। बहुत बड़ी मात्रा में धन लाभ, अचानक से प्रॉफिट, शेयर्स में सट्टे लॉटरी में प्रॉफिट आपको इस दिन हो सकता है। आपकी लॉटरी तक इस दिन लग सकती है। दोस्तों, हर काम में सफलता का योग इस दिन बनेगा। घर में मांगलिक कार्य तक हो सकते हैं। जोश उत्साह आपके अंदर बना रहेगा। बहुत अच्छी एनर्जी आपके अंदर बनी रहेगी और बड़े मुश्किल कामों को और बड़े पुराने अधूरे कामों को भी आप पूरा करेंगे। इस दिन पूजा पाठ में धर्म आध्यात्म में विशेष रुचि रहेगी और विदेशी भूमि से लाभ की प्राप्ति होगी। बात करें चौदह तारीख शुक्रवार की, इस दिन षष्ठी तिथि रहेगी। स्वाति नक्षत्र होगा। चंद्रमा तुला राशि से गोचर करेंगे। राहु का नक्षत्र रहेगा। इस दिन आपको घर परिवार में वाद विवाद करने से बचना चाहिए। बोलचाल में मिठास रखें। पुरानी बातों को छोड़कर आगे बढ़ना चाहिए। इसके अतिरिक्त स्वभाव में आपके स्वार्थ बढ़ सकता है।
मन में बहुत सी नई इच्छाएं उत्पन्न हो सकती हैं और आप महत्वाकांक्षी हो सकते हैं। अपनों की बुरी बातों को नजरअंदाज करके चलें और अपनों की भावनाओं की कदर करें। अपने साथ रहने वालों के साथ तालमेल बिठाकर चलने का प्रयास करना चाहिए। कारोबार के लिए रिस्क ना लें, सेहत का ख्याल रखें और ट्रैवलिंग में थोड़ी सावधानी जरूर रखें। दोस्तों, बात करें पंद्रह तारीख शनिवार की, इस दिन सप्तमी तिथि रहेगी। विशाखा नक्षत्र होगा। चंद्रमा तुला राशि से गोचर करेंगे। बृहस्पति का नक्षत्र रहेगा। यह दिन आपको फेमस कर सकता है। कोई बड़ी जिम्मेवारी, कोई बड़ी उपलब्धि आपको प्राप्त हो जाएगी। सामाजिक कार्यों में रुचि बढ़ेगी। करियर की दृष्टि से समय लाभ का है। नई नौकरी तलाश करने वालों को इस दिन खुशखबरी मिल सकती है। यह समय बहुत बड़े लाभ का है। आपको जॉब में प्रमोशन मिल सकती है। मन चाही जगह पर आपकी ट्रांसफर हो सकती है। नए काम मिलेंगे और कार्य की अधिकता भी बनी रहेगी, लेकिन किस्मत का साथ मिलते हुए दिखाई देगा और मान सम्मान में वृद्धि होगी। बात करें सोलह तारीख रविवार की, इस दिन अष्टमी तिथि रहेगी। अनुराधा नक्षत्र होगा। चंद्रमा वृश्चिक राशि से गोचर करेंगे। शनि का नक्षत्र इस दिन रहने वाला है। इस दिन आप बहुत अधिक मेहनत करने वाले हैं। विदेशी कामों में लाभ प्राप्त होगा और इस दिन आपको अपनी उम्र से बड़े लोगों से फायदा मिलेगा। संतान सुख की प्राप्ति हो सकती है। रविवार के दिन किस्मत आपकी चमकेगी। पूजा पाठ में, धर्म में आपकी रुचि बढ़ने वाली है और धार्मिक यात्राओं का योग भी इस दिन बन सकता है। इस दिन आपके कुछ खर्च भी रहेंगे। कुछ पारिवारिक जिम्मेवारियों के चलते खर्च भी बढ़ सकते हैं। कारोबारिक स्थिति, व्यापार की स्थिति अच्छी रहेगी। धन का आना होगा, लेकिन खर्चों की वजह से धन का जाना भी हो सकता है। दोस्तों, अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगे, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और सच्चे मन से जय माता दी, जय मां लक्ष्मी जरूर लिखें।